नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Kunal Pai एक Pediatric nephrologist हूँ और आज हम बात करने वाले हैं ADPKD यानी ऑटोज़ोमल डोमिनेंट पॉलीसिस्टिक किडनी डिसीज के बारे में। ये वीडियो देखने से पहले मैं आपको सलाह दूंगा कि आप हमारे पिछले video what is a renal cyst एक बार देखिए और फिर इस वीडियो पे आइए। अब ये किस्सा मेरे साथ मेरे मेडिकल ट्रेनिंग में हुआ था। बात ऐसे है कि मेरे पास एक बच्चा आया था जिसके सोनोग्राफी में kidney में एक सिस्ट था। मैंने सोचा ये एक सिंपल सिस्ट होगा और लगा कि ये एक मामूली बीमारी है, लेकिन जब पेशेंट के पेरेंट्स से और डिटेल में बात की तब पता लगा कि उसके पापा को भी वही बीमारी थी और सरप्राइजिंग वाली बात है कि उसके चाचा और दादी को भी यही बीमारी थी। मैं तो पूरा चौंक गया। ये ऐसी क्या बीमारी है जिसमें घर के आधे लोगों को ही हो जाता है? दोस्तों, यही सच्चाई है ADPKD की। ये एक सिंपल सिस्ट नहीं है, ये परिवारों में चलती रहती है। ये एक इनहेरिटेड बीमारी है। ये सबसे common genetic polycystic kidney disease है। 2000 लोगों में से एक इंसान को ऐसा हो सकता है। ये लड़कों और लड़कियों में इक्वली होता है और अगर एक इंसान को ये बीमारी होती हो तो शायद ये बीमारी उसके आधे परिवार में ऑलरेडी होगी। ADPKD एक जेनेटिक बीमारी है, यानी पेशेंट्स के जीन्स में कोई म्यूटेशन होती है। इस बीमारी में दो जीन्स आइडेंटिफाई किए गए हैं, PKD1 और PKD2। ये बीमारियों का कारण जेनेटिक ज़रूर है, लेकिन ये यूजुअली 30 साल के बाद उठकर आती है और जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वैसे ही सिस्ट का नंबर भी बढ़ता है और साथ में kidney डैमेज भी बढ़ता है। सिस्ट की मात्रा बढ़ने से kidney का जो फंक्शनल टिश्यू है, यानी काम करने वाला हिस्सा कम हो जाता है। अप्रॉक्सीमेटली 50 साल तक 50% पेशेंट्स को final stage of kidney failure होता है और जैसे उम्र बढ़ता है उतना ही परसेंटेज बढ़ता है kidney फेलियर का। तो अब अगर आपको ADPKD है तो आपको क्या तकलीफ हो सकती है? किडनीज का साइज बहुत बढ़ जाता है, जिससे पेट में, पीठ में काफ़ी दर्द होता है। साथ में बीपी बढ़ता है, यूरिन में इन्फेक्शन हो सकते हैं, यूरिन में खून आ सकता है। किडनीज के सराउंडिंग स्ट्रक्चर्स पर दबाव आ सकता है और स्लोली kidney फेलियर भी हो सकता है और kidney के बाहर बाकी ऑर्गन्स को भी अफेक्ट कर सकता है, जैसे कि ब्रेन, जिसमें एन्यूरिज्म्स हो सकते हैं, जिससे स्ट्रोक होता है। लिवर, पैनक्रियास, स्प्लीन में भी सिस्ट आ सकते हैं और हार्ट के वाल्व में भी प्रॉब्लम आ सकता है। अब इसका डायग्नोसिस कैसे करें? मेजॉरिटी केसेस में यूएसजी में ही डायग्नोसिस आ जाता है। ज़रूरत पड़ने पर सीटी स्कैन या एमआरआई भी कर सकते हैं। ध्यान रखें, अगर ADPKD का सस्पिशन है तो सारे परिवार का यूएसजी से एक स्क्रीनिंग करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस बीमारी का आइडेंटिफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड फाइनली जेनेटिक टेस्ट पे हमें पता चलता है कि कौन सा जेनेटिक म्यूटेशन है।
अब क्या ADPKD का ट्रीटमेंट है भी कि नहीं? अनफॉर्चुनेटली इसका कोई भी ट्रीटमेंट नहीं है। ये बीमारी इवेंचुअली स्लोली kidney फेलियर तक पहुंच जाती है। इंटरनेट पे कई सारे क्लेम्स हैं कि ADPKD को ऑल्टरनेटिव मेडिसिन से रिवर्स किया जा सकता है। ये सब झूठ है, ये रिवर्सिबल बीमारी नहीं है। बट येस, आप एक चीज़ ज़रूर कर सकते हैं एंड वो है कि जो सिस्ट है उसके स्पीड ऑफ फॉर्मेशन को हम स्लो डाउन कर सकते हैं। उसके लिए हमने पानी का इंटेक बहुत अच्छा रखना है, ब्लड प्रेशर और डायबिटीज़ को कंट्रोल में रखना है, किडनी स्टोन्स अगर हो तो उनका इलाज करना है, यूरिन में अगर प्रोटीन लीक हो रहा है तो दवाइयों से उसे कंट्रोल करना है। और लास्ट में एक दवाई है टोलवैप्टान। ये दवाई kidney के सिस्ट में जो पानी बनता है उसको कम करता है। इसे लाइफ लॉन्ग लेना पड़ता है। महंगी दवाई है और सिर्फ मेडिकल सुपरविजन के अंडर ही लेना है। क्या इस बीमारी में सर्जरी का कोई रोल है? तो बीमारी ठीक करने में तो कोई रोल नहीं है, लेकिन अगर kidney का साइज़ बहुत ज़्यादा बढ़ गया हो और दर्द भी बहुत हो रहा हो और सराउंडिंग ऑर्गन्स पे भी दबाव बढ़ रहा हो तो फिर वो kidney को निकालना पड़ सकता है। आई होप ये वीडियो आपको फ़ायदेमंद लगी होगी। अगर आप किसी ज़रूरतमंद को जानते हो जिसे इस वीडियो से फ़ायदा होगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। हमारा अगला वीडियो होगा ARPKD पर, यानी autosomal recessive polycystic kidney disease पर। तब तक के लिए स्वस्थ रहे, नमस्ते। दोस्तों, अगर आपको किडनीज के बारे में और जानकारी चाहिए तो हमें कमेंट्स में पूछ सकते हैं या फिर हमें यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं।